Hi I Muniza Riaz welcome to GlitzVisionUSA तो इस वीक Parizaad में कुछ ऐसा हुआ कि Parizaad जो है ना वो धोखा नहीं देना चाह रहा था Behroz को, लेकिन फिर भी वो उसकी लैले लैले सबा की बातों में आके, जो कि Behroz की वाइफ होती हैं, और वो वो ये समझता है कि वो आंटी के पास ले जा रहा है, लेकिन बेसिकली तो वो किसी और से ही मिलने जा रही थी, वो अपने प्यार से मिलने जा रही थी, और जिस पे Behroz उन्हें पकड़ भी लेते हैं। Behroz जब जा रहे होते हैं वो उससे बोलते भी हैं, मतलब पूछते हैं, उन्हें लग जाता है कि Parizaad कुछ कहना चाह रहे हैं, लेकिन Parizaad जो है वो वहाँ वफा निभाने के चक्कर में उन्हें ऐसा लगता है कि लैले सबा के साथ सही नहीं हो रहा है, तो वो बोलते हैं, और वो उससे बात भी करा हुआ होता है पहले, तो वो बोलता है कि ठीक है जब ये वापस आ जाएंगे तब बताऊंगा, और वो उस टाइम नहीं बताते हैं। और ये जब इसको लेके जाता है और जब ये वापस आ रहे होते हैं तो वहाँ Behroz पहुँच जाता है, क्योंकि उनको तो खुशबू आ ही जाती है गद्दारी की, और वो अपना जो है ना ट्रिप कैंसिल करके एक तरह से वो आते हैं और इनको पकड़ लेते हैं। और वो जो है उल्टा सारा इल्ज़ाम जो है ना वो Parizaad पे लगा देती है कि भाई ये Parizaad ही था, ये मेरी मतलब इस इसने पहले तो बोलती है कि हाँ मुझसे गलती हो गई, लेकिन बाद में सारा इल्ज़ाम Parizaad पे लगा देती है लैले सबा। और वो जो है Behroz को बहुत उसे मोहब्बत करता है, और जब मोहब्बत करता है तो फिर तू मेरी नहीं तो किसी की भी नहीं, और वो उन दोनों को मार देते हैं, मतलब लैला को और उनके जो वो बॉयफ्रेंड है उनको, वो लैला सबा और उसके जो आशिक हैं उन दोनों को मार देते हैं। और यहाँ Parizaad को बचा लेते हैं, मतलब Parizaad को बेहोश कर देते हैं वो मार के, लेकिन उसे मारते नहीं और इन दोनों को मार देते हैं। और जो कि उन्हें दुख भी होता है क्योंकि वो उसे चाहते बहुत थे Behroz लैला को, तो उन्हें बुरा भी लगता है, और वो कंफर्म भी करते हैं, उससे पूछते भी हैं कि मतलब उसको ज़्यादा तकलीफ़ तो नहीं हुई ना, मतलब मारना भी चाहते हो और दर्द भी ना हो, ऐसा तो हो नहीं सकता। तो एनीवेज, और ये जो Parizaad है इसको तो वो दो महीने के लिए जो है ना बेहोश करके ही रखते हैं, जो कि हमने बाद में देखा। और जो उसका दोस्त है जानू, वो समझ जाता है कि किस तरह से कुछ गलत Parizaad के साथ हुआ, और वो कहता भी कि मैंने उसे मना भी किया था कि इनके चक्करों में ना रहो, ये ये जगह सही नहीं है, ये लोग सही नहीं है, और Parizaad ने नहीं सुना। एनीवेज Parizaad जो है वो दो महीने के बाद होश में आ जाते हैं और वो Behroz के पास जाते हैं, Behroz उन्हें बुलाते हैं।
जब ये ये चीज़ हो रही होती है, जब मतलब वो जो पकड़ते हैं उसको रंगे हाथों लैला को तो वो उससे बोलता भी है, कहता है कि मैं दूसरा मौका नहीं देता हूँ मेरी अदालत में गद्दारी की सज़ा सिर्फ़ एक है और वो है मौत तो वो मार देते हैं। तो अच्छा उस टाइम तो ऐसा लगता है जब वो बता रहे होते हैं ना, जब वो लैला इस तरह से करती है तो इस तरह से लगता है कि भाई अब तो Parizaad ही जाने वाला है, क्योंकि Parizaad से वो उनकी आखिरी ख्वाहिश भी पूछते हैं। तो Parizaad जो है वो कहता है कि मतलब ला, लाश को जो है ना मस्ख कर दीजिएगा, इस वजूद के साथ बहुत सहा है मैंने, तो वो चाहता है कि मेरी लाश को मस्ख कर दें। और जिस तरह से वो सारी कन्वर्सेशन हो रही होती है तो ऐसा लगता ही नहीं है कि ये Parizaad को छोड़ने वाला है। और मगर बाद में उसके जो आदमी होते हैं वो उस आशिक को वो पकड़ के लेकर आते हैं और जिससे लैला को पता चल जाता है कि मैं पकड़ी गई हूँ, और इस तरह उन दोनों को मार दिया जाता है। जब बहरोज़ मतलब Parizaad होश में आता है, उसको पूछता है कि तुम्हारे ज़ख्म भर गए हैं, और Parizaad कहता है कि आप इतना प्यार करते थे मतलब लैला सबा से, तो आपने उनको क्यों मार दिया, माफ़ भी तो कर सकते थे। तो बहरोज़ कहता है कि तुमने किसी से रकाबत नहीं की है तो तुम कह सकते हो। और Parizaad बाद में सोचता है कि वाकई उससे किसी ने रकाबत नहीं की है, आ, मतलब उसका ज़िंदगी में कोई रकीब नहीं है। तो बेसिकली यही कहना चाह रहे होते बहरोज़, क्योंकि उन्होंने रकाबत की है तो उनके साथ ये गद्दारी हुई है, तो वो आ, ऐसे रकीब के साथ नहीं रह सकते, गद्दार रकीब के साथ। वो मोहब्बत अपनी जगह है, लेकिन जब वो मेरी नहीं तो किसी की भी नहीं। आ, हमने ये भी देखा बाद में कि बहरोज़ किस तरह फिर वो ज़ाहिर सी बात है उसे याद कर रहा है तो उसका पियानो बजाता हुआ बैठा हुआ होता है, और फिर वो जो लड़की जो उसकी दोस्त होती है, जो उसकी मदद करती है, वो कहता है कि उसको ढूंढ के लेकर आओ, क्योंकि उसकी आंखों में अभी भी जो है ना लैला सबा की झलक होगी, तो मैं उसको ही देख के, वो जो झलक उसकी आंखों में है उसको देख के ही जो है ना कुछ दिन गुजार लूँगा। तो ये बड़ी मतलब मतलब आप देख सकते हैं कितनी मोहब्बत थी, और कि उसकी नज़र भी, उसकी नज़रों में भी अगर वो है तो वो उसे देख के गुजार लेगा। तो ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग मतलब लव दिखाया है। और किस तरह Parizaad, क्योंकि Parizaad गलत नहीं था, Parizaad ऐसा गद्दार नहीं था, तो वो बच गया। और जबकि उसको लगा भी कि भाई मुझे क्यों छोड़ दिया, मतलब गलती मैंने भी की है, लेकिन वो कहता है कि तुम्हारी गलती की तो उसको मतलब सज़ा मिलती ही है, वो उसको अब आगे भेज देते हैं, क्योंकि हटा देते हैं उसे, जो कि हमने देखा कि कैसे नेक्स्ट वीक में Parizaad को कहीं और भेज दिया जाएगा। और यही बेसिकली इस इस वीक तो बेसिकली यही हुआ कि उनका झूठ पकड़ा गया और झूठ पकड़े जाने पर लैले सबा और उनके आशिक को मार दिया गया। यहाँ पुलिस पुलिस की जो है ना वो चल रही है कार्रवाई और किस तरह से मतलब प्रोमो में दिखाया कि वो पता चल जाता उन्हें कि जो एंट्रीज हुए थे उसमें एक बहरोज़ का नाम भी है जो वहाँ आया था उनके अपार्टमेंट में, वो जिस जगह पे भी वो लैला सबा के आशिक रहते थे। तो वो ढूंढाई मची क्योंकि वो जो आशिक थे वो भी गई बड़े, बड़ा नाम था और इस तरह उनका इस तरह से गायब हो जाना की कार्रवाई भी चल रही है। तो अब देखते हैं अगले हफ्ते क्या होता है, किस तरह से ये पकड़े जाते हैं बहरोज़, और अगर नहीं पकड़े जाते हैं तो Parizaad के साथ क्या होता है, क्योंकि वो भी वहाँ था, वो गवाह है इन सब चीज़ों का। तो आप प्लीज़ देखते रहें Parizaad हम TV पे and keep watching GlitzVisionUSA for more updates, reviews and news, and don't forget to subscribe our channel.
Hi, this is Meera and you're watching me on GlitzVisionUSA.